राम राम सा, स्वास्तिक पामिस्ट्री चैनल के माई थारो स्वागत है। आज को आपनो जो टॉपिक है चंद्र पर्वत पर मत्स्य चिन्ह। मत्स्य चिन्ह हथेली में शुभ चिन्ह मान्यो जा है। कोई भी समय विशेष में यो जातक की एज के उभर सके है और कुछ जगह पे स्थायी तौर पर भी यो मुख्य रेखा और प्रधान रेखा पे देखियो जा है, जै कि जीवन रेखा पे यो बहुत साथा में थाने देखने मिल जागो। यही भाग्य रेखा के प्रारंभ में भी अठे थाने मत्स्य चिन्ह बनेड़ो कई हाथा में मिल जागो। तो देखो चंद्र क्षेत्र पे जब भी मत्स्य चिन्ह बनेगो एक प्रकार न समझेगा कि प्रकार से यो बनेगो तो उस स्थिति में किसो फल वो जातक ने मिलेगो। तो सबसे पहली आपा ने थोड़ो सो चंद्र क्षेत्र ने समझ लेना चाहिए। तो देखो ई हाथ की अगर बात करा तो ई हाथ में यो जो क्षेत्र थाने दिख रहा है यो चंद्र को क्षेत्र है। इन्हें मन को कारक ग्रह बोलियो जा है। दूसरो अपनी माता ने यो रिप्रेजेंट करे है, अपने सक्सेस ने यो बतावा है। और ई के लिए समुद्र शास्त्र में विशेष कर यो भी बोलियो गयो है, इन्हें रानी को दर्जो दियो गयो है। अगर हाथ में चंद्र पीड़ित है, चंद्र निम्न को है, दूषित है, उस स्थिति में किसा भी चोखा योग हाथ में बन रहा हो, बने योगा ने यो भंग कर देगो। तो इको विशेष महत्व है समुद्र शास्त्र में बताया गया है। अगर चंद्र हाथ में स्ट्रोंग है, चोखो है, ये हाथ का चंद्र की भी अगर देखो आपा देखा तो यो चोखो माउंट है। जीवन में यो जातक पॉजिटिव रहेगो। इको जो मन है स्ट्रगल होनो, कठिनाई आनो, यो हर जातक का जीवन में देखो जा। लेकिन अठे चंद्र द्वारा एक मन की अगर बात करा तो काम धंधा न लेकर, पारिवारिक चीज़ें न लेकर, तरक्की न लेकर एक जीवन में यो पॉजिटिविटी देगो। तो देखो चंद्र आपनो पॉजिटिव है तो जीवन में चंद्र अपना टैलेंट न बताओगो, अपने पूर्वाभास न बताओगो, इमेजिनेशन पावर न, तो ये सब की पॉजिटिविटी जातक के जीवन में देखी जाएगी। अब विकसित चंद्र क्षेत्र है, पॉजिटिव अपने हाथ में चंद्र को पर्वत है और वो पर्वत पे अगर फिश साइन बन रहा है, और फिश साइन ऊपर की डायरेक्शन में भी बना है और नीचे की डायरेक्शन में भी बना है। तो देखो इको जो प्रभाव है बिना समझने की कोशिश करांगा। ई प्रकार से थाने एक सिंबल बनतो दिखेगो, इन्हें फिश साइन चंद्र क्षेत्र पे बोले। अगर इको मुंह थाने ऊपर की तरफ दिखे ई प्रकार से तो या जो तरक्की थाने करवाओगी जल्दी करवाओगी। अगर इको मुंह नीचे की तरफ अगर दिखे तो फिर उस स्थिति में जातक की जो तरक्की होगी भी में देरी देखी जाएगी। कुछ ही प्रकार से यह फॉर्मेशन थाने नीचे की तरफ बनती दिखेगी। तो देखो ऊपर की साइड में अगर मुंह है तो सफलता शीघ्र मिलेगी। दूसरो आपने यो भी देखना है कि इफ इसको जो मुंह है डायरेक्शन है कि कोई सा ग्रह क्षेत्र की तरफ है, बुध की तरफ है, सूर्य की तरफ है, शनि की तरफ है, गुरु की तरफ है। जी ग्रह क्षेत्र की तरफ ही की डायरेक्शन रहेगी वो ग्रह से विशेष लाभ उनका कारका की प्रति जातक का जीवन में सुफला की देखी जाएगी। तो देखो जब भी फिश साइन अपना चंद्र क्षेत्र पे बन रहा है तो आपने यो समझ लेना चाहिए कि जातक ने जो चंद्र कारक हुआ है यात्रा को, तरक्की को, अपनो व्यापार है, आपा जॉब में हाँ, आपा ने यो सफलता दिलाओ। कोई समय विशेष में भी यो बन सका है और कोई जातक का जन्म के साथ भी यो हाथ पे हो सका है। जब भी इको एक्टिवेशन हाथ में अचानक से यो बने तो जय ही यो बनेगो जातक की तरक्की में वृद्धि देखी जाएगी। इसके साथ ही अठे आपने यह जरूर ध्यान रखनी है कि यो चिन्ह इंडिपेंडेंट बने है या ई चिन्ह के साथ कोई रेखा को संबंध हो रहा है, उस स्थिति में वो रेखा से संबंधित चीज़ें भी फिर ई चिन्ह के साथ देखी जाएंगी। अगर यो अया ही बन रहा है तो कोई भी व्यापार यो जातक कर रहा है घर से दूर यो जातक रह रहो है, इन विदेश यात्रा द्वारा लाभ यो करवाओगो, काम धंधे में वृद्धि यो करेगो। तो इन्हें अठे आपा शुभ देखेंगा, टैलेंट में वृद्धि के लिए भी देखेंगा, धन योग के लिए भी देखेंगा और सफलतापूर्वक सामुद्रिक यात्रा के लिए भी देखेंगा। और जो भी यात्रा चाहे जातक सामुद्रिक यात्रा करे, चाहे हवाई मार्ग से करे, चाहे एक स्टेट से दूसरे स्टेट में यात्रा करे, हर प्रकार की यात्रा उस जातक के लिए सुफलदायी मानी जाएंगी। अठे आपा ने यो भी ध्यान रखना है कि अया को जातक चंद्र से रिलेटेड कोई भी व्यवसाय कर रहा है तो भी मैं भी विशेष सफलता ही जातक ने एक्सपोर्ट इंपोर्ट वगैरह कुछ भी कर रहे है भी ना लाभ ही अठे होवागो। अब देखो चंद्र की यात्रा रेखा भी अगर आकर ई सिंबल से संबंध बना ले तो दुगना प्रभाव से पॉजिटिविटी यो जातक ने देगो। अठे यात्रा रेखा कोई से संबंध होगो है तो ई जातक के जीवन में जो यात्रा रहेंगी सदैव पॉजिटिव देखी जाएंगी। अब अगर या रेखा काली पड़ जा, थे देखोगा था ना हाथ मिली आया का भी मैं या रेखा काली पड़ रही है, सिंबल चोखो बन रहा है, उस स्थिति में एक प्रभाव में कमी आ जाएगी। यो जो यात्रा करेगो यात्रा द्वारा लाभ तो होगो लेकिन कठिनाइयां के साथ, और जो लाभ होनो उनमें भी आधी कमी देखी जाएगी। अब ई फॉर्मेशन है आपा जो फिश साइन है इन्हें गहरो कर दिया ई प्रकार से और यात्रा रेखा चोखी कर दिया, या चोखी है और यो काली डार्क गहरी रेखा से हाथ में फिश साइन बन रहा है। दूसरे शब्दा में अगर समझो तो या ब्लर फिश साइन बन रहा है, तो भी अठे इकी शुभता में कमी देखी जाएगी, अठे भी इन्हें संघर्ष करना पड़ेगा। अब देखो चंद्र से जब भी भाग्य रेखा निकले, अक्सर थे देखोगा या रेखा अया थाने अया निकलती दिखेगी, थोड़ी सी घूम के चलेगी। तो इके लिए समुद्र शास्त्र में यह बात बोली गई है, गई है कि ई जातक की तरक्की थोड़ी धीरे धीरे होवेगी, लेकिन जैसे ही ई जातक की या जो भाग्य रेखा है इको संबंध अगर फिर से हो रहा है और फिर यह रेखा चल रही है तो ई तरक्की में वृद्धि नया बताओगी। ई जातक की जीवन में निरंतर यात्राएं भाग्य वृद्धि न जोड़ कर देखी जाएंगी। जठे भी जी उद्देश्य से भी यात्रा करेगो इन्हें विशेष लाभ यात्रा द्वारा मिलेगो, भाग्य प्रबली को देखो जागो, चंद्र लख भी अठे ही जातक के साथ रहेगो। अब देखो एक और फॉर्मेशन ने समझा। अठे कुछ रेखा हुए अन रेखा ने तरक्की की रेखा के नाम से जानो जा है। ई रेखा पर भी अगर यो सिंबल बन रहा है ई प्रकार से और जो फिश की आकृति है इनमें से एक शाखा उसका यो इसे संबंध बना ले, इसे कोई भी एक रेखा से संबंध बना ले तो अठे ई जातक को जो इमेजिनेशन पावर है, जो इस की स्मरण शक्ति है, पूर्वाभास शक्ति है, उनमें वृद्धि देखी जाएगी। साथ ही तरक्की के लिए भी ई जातक का हाथ में अठे ही फिश साइन ने देखियो जागो और अठे भी यो साइन जातक ने शुभ फल देवेगो। अब देखो मान लो चंद्र क्षेत्र पे फिश साइन बन रही है और ये फिश के अंदर जब भी कोई सिंबल बने हाथ में कोई भी ग्रह क्षेत्र पे कोई भी रेखा पे तो उस सिंबल के अंदर कोई भी डॉट को निशान, धब्बे को निशान, कोई भी आड़ी तिरछी रेखा नहीं होनी चाहिए। अगर इनमें से कोई भी काट छाट, दाग धब्बा वगैरह आ रहे हैं तो निश्चित ही इस जो फिश साइन बन रहा है मत्स्य चिन्ह इसका प्रभाव में, इसकी शुभता में, शुभ गुणा में कमी देखी जाएगी। तो ई प्रकार से चंद्र क्षेत्र पर आपा जो फिश बना है उसका प्रभाव ने अपनी हथेली में समझ सका। तो यह थी जानकारी चंद्र क्षेत्र पर मत्स्य चिन्ह से संबंधित। राम राम सा।